गुड मॉर्निंग एवरीवन, आप लोग का एक बार फिर से हमारे साथ स्वागत है। चलिए आज हम एक नई जानकारी के साथ फिर से आए हैं। तो ये जानकारी आप लोग के लिए बेहद ही इम्पोर्टेंट है। देखिए, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है नॉर्थ सेंट्रल रेलवे। ये नॉर्थ सेंट्रल रेलवे का अप्रेंटिसशिप के लिए यहाँ पे ये आया हुआ है। ये इसका एडवर्टाइज नंबर है, जैसा आप लोग देख सकते हैं ये एडवर्टाइज नंबर है अप्रेंटिसशिप 2019 और 20। Office of the chief workshop manager wagon repair workshop Jhansi. देखिए, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं ये झांसी के लिए है। कुछ टाइम पहले ये वैकेंसी के बारे में बताया गया था, उसका जो भी दिया हुआ था, लेकिन वहाँ पे वेबसाइट में कुछ मिसप्रिंट था। तो इसमें देख सकते हैं कि ये जो वेबसाइट है यहाँ पे W W W dot M P online dot G O V dot in, तो ये वेबसाइट यहाँ पे सही है और आप लोग यहाँ से रजिस्टर कर सकते हैं। देखिए, जैसा यहाँ पे दिया हुआ है तो ITI स्टूडेंट के लिए हम स्पेशल बात करेंगे। तो ITI के लिए बहुत ही ज़्यादा पोस्ट है और बहुत ही ऐसे ट्रेड हैं जो लोग अप्लाई यहाँ पे कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेंगे अप्लाई करने का जो आपका डेट है वो स्टार्टिंग डेट है एक छः दो हज़ार बीस और इसका लास्ट डेट है पंद्रह सात दो हज़ार बीस। देख सकते हैं इस डेट के बीच में आपको इसका जो वेबसाइट है ऑफिशियल, इससे आप लोग रजिस्टर करेंगे। आप लोग बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो वेबसाइट पूछते हैं, तो ये वेबसाइट जो वीडियो में ही कहीं ना कहीं आपको बताया गया होता है, लेकिन आप लोग ध्यान नहीं दे पाते हैं। तो आप लोग ध्यान से देखिएगा, ये वेबसाइट आप लोग को यहाँ पे दिया हुआ है, यहीं से रजिस्टर करना है। नीचे हम बात करेंगे ट्रेड के बारे में। ITI स्टूडेंट का जो भी ट्रेड होगा, जो, जो लोग यहाँ वीडियो को देख रहे हैं वो ध्यान से देखेंगे। ये देखिए, फीटर है, वेल्डर, मैकेनिक है, machine tools maintenance, machinist, painter, electrician, stenography Hindi. ये देखिए, ये सारे ट्रेड हैं जिसमें आप लोग का ये सीटों की संख्या दी हुई है, ओबीसी, एससी, एसटी और टोटल पोस्ट, यानी कि आप लोग को ये कैटेगरी वाइज अलग-अलग दिया हुआ है। आप लोग सारे लोग ध्यान से इस चीज़ को देख लेंगे। और यहाँ पे ट्रेनिंग पीरियड की बात करते हैं, ये वन ईयर की ट्रेनिंग पीरियड आप लोग की होने वाली है। तो ध्यान से इस चीज़ को देखेंगे और अप्लाई करने में आप लोग को दिक्कत नहीं होगी। बात करेंगे अब हम आ, अगर एज लिमिट की बात करते हैं तो आप लोग को पता होगा कि इसमें एज लिमिट जो होती है वो 18 साल से 24 साल होती है। यहाँ पे 18 साल से 24 साल होती है। और आप लोग एक चीज़ का और ध्यान रखेंगे कि जिनका एज एक बारह दो हज़ार उन्नीस तक चौबीस साल हो चुकी है, वही लोग यहाँ पे अप्लाई करेंगे, उससे आगे वाले नहीं कर पाएँगे। यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो टेंथ पास होनी चाहिए और अगर इसमें फिफ्टी परसेंट है तो ठीक है, फिफ्टी परसेंट से कम वाले स्टूडेंट इसमें अप्लाई नहीं करेंगे और ITI पास स्टूडेंट जो होंगे वही इसमें अप्लाई करेंगे और उनका जो ट्रेनिंग हुआ होगा ITI का वो एनसीवीटी से होना चाहिए। यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है एनसीवीटी से, तो आप लोग इस चीज़ को ध्यान से देख लेंगे। और रहा यहाँ पे training period and training palace की, तो देख सकते हैं कि यहाँ पे दिया हुआ है north railway वैगन कुछ इस तरह का है। सॉरी थोड़ा सा यहाँ पे धुंधला है बट ऊपर में लिखा हुआ है तो वो यहाँ पे इसका है। फ़ी की बात कर लेते हैं हम लोग, तो आप लोग को जो फ़ी लगेगी फॉर्म भरने में वो सौ रुपये लगेंगी ऐसे, और पोर्टल फ़ी जो है सत्तर रुपये लगेंगे। टोटल सारे मिला के यहाँ पे आपको लग रहा है एक सौ सत्तर रुपये। और एस सी एस टी की बात करेंगे हैंडीक्राफ्ट की, तो उनको सिर्फ सत्तर रुपये सत्तर रुपये लग रहे हैं, देख सकते हैं। एप्लीकेशन मोड की बात करें तो ये आपको ऑनलाइन अप्लाई करना होगा। ये इसका वेबसाइट है M P online dot G O V dot in. फिर से मैंने एक बार इसको यहाँ पे बताया है कि आप लोग ऑनलाइन जो फॉर्म अप्लाई करेंगे वो इसका ऑफिशियल वेबसाइट से करेंगे। नीचे इसका कुछ डॉक्यूमेंट्स आप लोग को दे, देखना है, रखना है अपने पास में। अगर यहाँ पे मांगेगा तो आप लोग को ये सारी डॉक्यूमेंट्स को देना है। स्लाइड करेंगे और आप लोग ध्यान से इस चीज़ को देख लीजिए। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स हैं जैसे कि आप लोग को उसमें लगाने हैं, और आप लोग का जब डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा तो वहाँ पे हो सकता है ये मांगे, तो इसलिए आप लोग इस सारे डॉक्यूमेंट्स को अपने पास रखेंगे। चलिए ये थी आप लोग के लिए जानकारी, और नेक्स्ट वीडियो में कुछ और नई जानकारी के साथ हम मिलेंगे। तब तक के लिए आप लोग सेफ रहें, सुरक्षित रहें। Thank you so much.